हेलो गाइस, जय Hind, welcome to my YouTube channel. दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज हम लोग ms word में इस तरह के नोटबुक का फ्रंट पेज डिज़ाइन करना सीखेंगे। तो दोस्तों आप मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि इस तरह का एजुकेशनल वीडियो आपको हमेशा मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, ऐसा हम लोग एक नोटबुक का डिज़ाइन करते हैं। कैसे करेंगे, फाइल में जाते हैं और एक हम न्यू पेज यहाँ से ब्लैंक क्रिएट कर लेते हैं। अब यहाँ से जूम जो है कम कर लीजिएगा ताकि आपको पेज पूरी परफेक्टली तरीका से दिखाई दे। तो अप्रॉक्स हम 50% रख दिए। उसके बाद इंसर्ट में जाना है, शैप्स में जाना है और एक रेक्टेंगल शैप आपको फुल कॉर्नर में ऐसे बना लेना है, पूरा बड़ा सा कुछ इस प्रकार का। उसके बाद दोस्तों क्या करना है, अगला काम आपको यहाँ से फिर से जाना है रेक्टेंगल में और एक रेक्टेंगल पुनः इसके ऊपर और बनाना है आपको, एज लाइक लगभग इतना बड़ा। इसका कलर हम ब्लैक कर देते हैं और यहाँ से जा कर के एडिट पॉइंट पे क्लिक करेंगे और इस पॉइंट को उठा करके थोड़ा सा ऊपर डालेंगे। उसके बाद इसको हम कुछ इस तरह से मूव कर लेते हैं, समथिंग जैसा कि आप देख रहे हैं। उसके बाद इस पर क्लिक करते हैं, कंट्रोल के साथ डी बटन प्रेस करेंगे, इससे मेरा ये कॉपी डुप्लीकेट हो जाएगा। उसके बाद हम इसका कलर कुछ और कर लेते हैं, जैसे रेड करना है तो रेड कर लेते हैं। उसके बाद कंट्रोल को होल्ड करके और इसको छोटा करना है। मैंने दोस्तों कंट्रोल होल्ड करके इसको छोटा कर लिया। अब इसको उठा करके हम यहाँ डाल लेते हैं। उसके बाद इसको थोड़ा और बड़ा कर लेते हैं और इसको थोड़ा और हम नीचे कर लेते हैं, ऐसा। उसके बाद नेक्स्ट काम क्या करना है दोस्तों, फिर से एक आपको रेक्टेंगल लेना है यहाँ से और नीचे की लाइन पे आपको ड्रॉ कर देनी है, एज लाइक ऐसा। उसके बाद इसका कलर भी हम ब्लैक कर लेते हैं और यहाँ से एडिट पॉइंट पे जाएंगे, क्लिक करेंगे और इस पॉइंट को थोड़ा सा यहाँ पे डालेंगे और इसको हम मूवमेंट कुछ ऐसा बना देते हैं, एज लाइक कुछ इस तरह का। उसके बाद क्या करते हैं दोस्तों, अप्लाई करते हैं। अप्लाई करने के बाद कंट्रोल डी बटन प्रेस करेंगे, डुप्लीकेट हो जाएगा। उसके बाद इसका शैप्स का कलर हम कुछ चेंज कर लेते हैं, जैसा मैंने ये कर, कर लिया। उसके बाद क्या करते हैं, हम इसको यहाँ से कंट्रोल के साथ छोटा करेंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं। उसके बाद इसको हम यहाँ पे रख लेते हैं। फिर इस पॉइंट को मिला लेते हैं लेफ्ट क्लिक की मदद से और इस पॉइंट को भी हम मिला लेते हैं लेफ्ट क्लिक की मदद से, कुछ इस तरह का। उसके बाद बीच वाले जो शैप्स है इस पर क्लिक करना है, शैप फिल में जाना है, पिक्चर्स में जाना है। मैंने पिक्चर्स दोस्तों डाउनलोड कर रखा है यहाँ से ये वाला, तो पिक्चर को सेलेक्ट करेंगे और इंसर्ट करा देंगे पेज में। दोस्तों पिक्चर ये आपका इंसर्टेड हो जाएगा। अब क्या करना है, आपको यहाँ से जाना है और एक राउंडेड रेक्टेंगल यहाँ पे ड्रॉ कर लेना है। अगर आप कोई भी कंपनी का बना रहे हैं उस कंपनी का आप यहाँ नाम दे सकते हैं। ब्लैक कलर कर देते हैं। अब इसमें हम कोई टेक्स्ट वगैरह लिखना चाहते हैं तो आसानी से हम टेक्स्ट लिख सकते हैं। जैसे हम कुछ टाइप कर लेते हैं, C O P Y copy D E S I G N, copy design.
अब इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद होम में जाते हैं और साइज़ हम यहाँ से बड़ा कर लेते हैं, जितना बड़ा मुझे करना चाहिए। हम यहाँ से साइज़ को बड़ा कर लिए, थोड़ा सा और छोटा कर लेते हैं। उसके बाद हम इसका कलर दोस्तों वाइट कर देते हैं कुछ इस तरह का, और इस शेप्स को थोड़ा सा और छोटा करके हम यहाँ से मीडियम में रख करके और इसको कुछ इस तरह से मिला लेते हैं। तो दोस्तों आपका कॉपी का डिज़ाइन जो है कुछ इस तरह से दिखने लगेगा। दोस्तों इसे हम थोड़ा सा जूम करके आपको बता दें कितना सुंदर सा डिज़ाइन ये आपका दिख रहा है। अगर हम इसको 100% पे देखें तो इतना सुंदर सा डिज़ाइन आपका यहाँ पे जनरेट हो चुका है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए, और कोई चीज़ पे वीडियो चाहिए उसका भी इन्फॉर्मेशन दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस तरह का वीडियो आपको हमेशा मिलता रहे। फिर मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care, have a nice day, bye bye, thank you.